जिस लड़के ने एक साल से ज़्यादा समय तक ब्रह्मचर्य नाश किया है और अगर उसे सोशल मीडिया पर लड़कियों की तस्वीरें देखने की पुरानी आदत है तो उसके दिमाग को इससे इतना नुकसान हो चुका है जितना वो इमेजिन भी नहीं कर सकता। उसका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स जो 25 साल की उम्र तक पूरा डेवलप्ड हो जाना चाहिए था, वो नहीं हो पाता, जिसके बाद व्यक्ति का किसी भी काम में मन नहीं लगता। उसका अटेंशन स्पैन एक गोल्डफिश बराबर भी नहीं रहता, उससे भी कम हो जाता है। सोचो ऐसी कंडीशन में कैसे पढ़ाई करोगे, जब एक जगह पर मन टिकता ही नहीं। कैसे सुबह वर्कआउट करने की मोटिवेशन होगी, जब काम वासना से ग्रसित दिमाग सिर्फ़ आराम चाहता है, पल भर का मज़ा चाहता है। दिमाग को एक ऑर्गन की तरह देखो, शरीर का एक हिस्सा है। उससे कोई मतलब नहीं है कि आप ब्रह्मचर्य कर रहे हो या नहीं, लेकिन एक बात समझ लेना, आपके अर्जेस को कंट्रोल करने की क्षमता का सीधा संबंध आपके सक्सेस से है। यानी जो व्यक्ति सेल्फ कंट्रोल में होगा, उसकी पूरी लाइफ कंट्रोल में होगी। और इन सब की शुरुआत होती है अपने दिमाग को रीसेट करके। अपनी डेली रूटीन में इसके लिए हमें क्या करना होगा, ये तो जानेंगे ही। साथ में कुछ ऐसे प्राचीन विद्या को भी समझेंगे, जिससे हम अपने दिमाग की क्षमता को पहले से कई गुना बढ़ा सकेंगे और भरपाई भी होगी। तो ब्रेन को रीसेट करने के लिए अपनी दिनचर्या में इन बातों का ध्यान रखें। सबसे पहले ब्रह्मचर्य नाश करने का समय खुद को ना दें। जिस वक्त सबसे ज़्यादा काम वासना उठने लगती है, उस टाइम खुद को कोई काम दें, जैसे सौ पुशअप्स लगाने हैं। देखो, गंदे विचार जब भी उठे, उसमें मज़ा नहीं लेना, उससे डोपामिन नहीं लेना है। ठीक उसके जगह पर अपनी ज़िंदगी के उस पल के बारे में सोचें जो आपको प्राउड फील कराती है। ट्राई करके देखना कुछ ही मिनट में अर्जेस गायब हो जाएँगे। अब अगर रात में सोने के पहले बिस्तर और मोबाइल साथ में रहने से ब्रह्मचर्य नाश होता रहा है तो इस कॉम्बिनेशन को तोड़ दो। यानी लेटना है जब, उस वक्त मोबाइल घर के किसी कोने में लॉक कर दें या फिर अपने पेरेंट्स को दे दें। हर दिन सुबह 10 मिनट शांत होकर आँखें बंद करके सांसों पर ध्यान लगाएँ। एक हफ़्ते इस मेडिटेशन के बाद आपका ध्यान ज़रूर होगा कि आप पहले से ज़्यादा स्थिर हो गए हैं। नेगेटिव और अश्लील बातें करने वालों से जितना हो सके दूरी बना लें और अंग प्रदर्शन करने वालों को खास तौर पे बाय बाय बोल दें। अब दोस्तों जान लेते हैं इस प्राचीन विद्या के बारे में। प्राणों के माध्यम से हम अपने दिमाग की क्षमता को बढ़ा सकते हैं। इसी विद्या को अपना करके प्राचीन समय के ऋषि मुनियों की मानसिक क्षमता इतनी ज़्यादा होती थी। दोस्तों इसके लिए हमें यहाँ पर तीन प्राणायाम का रोज अभ्यास करना है। पहला चंद्रभेदी प्राणायाम, जिसमें दाई नासिका को बंद रखना है और अपनी बाई नासिका से धीरे धीरे सांस अंदर लेनी है। फिर थोड़ा रोक कर दाई तरफ़ से छोड़ देना है। फिर से सांस को बाएँ से लेनी है हर बार। ये आपके चंद्र नाड़ी को एक्टिवेट करेगा, दिमाग में शांति और स्थिरता आएगी। दूसरा है भस्त्रिका प्राणायाम, जिसमें सिद्धासन में बैठकर लंबी गहरी सांस लेंगे। लंग्स को पूरा ऑक्सीजन से भर जाने दें और फिर सांस को बाहर छोड़ दें पूरा। पांच मिनट का अभ्यास शरीर को ऑक्सीजन से भर देगा। आप ये फील कर पाएँगे कि जो ब्रेन फॉग होता था कभी कभी वो नहीं होगा। इससे आगे बढ़ते हुए तीसरा है भ्रामरी प्राणायाम, जो दिमाग के न्यूरॉन्स को रिलैक्स कर देता है। आप इसे सात से दस बार कर लें, पूरे दिन आपका दिमाग थकेगा नहीं। इसमें हाथों की पोजीशन ऐसी रहती है, अंगूठे से कानों को पूरा बंद करके भ्रमर की ध्वनि करनी है। हम्म, इस तरह से उच्चारण करना होगा। ब्रह्म मुहूर्त में इसका अभ्यास करने से आपको सबसे ज़्यादा लाभ मिलेगा। अब दोस्त, एक सवाल का जवाब ज़रूर दें। क्या इस नए साल में आप ब्रह्मचर्य पालन कर रहे हैं? बिना एक दिन भी गलती किए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हमारे इंस्टाग्राम और telegram के डिटेल्स आपके स्क्रीन पर हैं। दोस्त, आप सभी लड़कों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।